नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए एक नजर डालते हैं खबरों की ओर। प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा प्रवास के दूसरे दिन दतिया में गहोई वाटिका में आयोजित राष्ट्रीय बालिका दिवस के दौरान महिला बाल विकास दतिया द्वारा आयोजित महिला सम्मान कार्यक्रम में उपस्थित रहे। जिस दौरान मंच से संबोधन करते हुए राज्य एवं केंद्र सरकार की योजना पौनिक बटन के बारे में संबोधन करते हुए बताया कि यह एक ऐसी तकनीक है जो हमारी बेटियों की गाड़ी में लगाई जाएगी, जिसका प्रयोग जब हमारी बेटियां किसी मुसीबत में हो तो इस बटन को दबाने पर 10 से 15 मिनट के बीच पुलिस सहायता उनके पास पहुंची जाएगी। साथ ही प्रदेश सरकार महिलाओं के सम्मान एवं बेटियों के लिए सदैव तत्पर है और इनके अधिकारों की रक्षा के लिए निरंतर प्रयास में लगी हुई है। साथ ही प्रदेश की जिलों में आजीवन कारावास की सजा काट रहे एक सौ तिरासी बंदी, जिनमें छह महिला बंदियों को अच्छे आचरण के चलते रिहा करने का निर्णय गणतंत्र दिवस के दौरान राज्य सरकार ने लिया। यह प्रदेश सरकार की एक महत्वपूर्ण पहल है। गृहमंत्री के साथ इस कार्यक्रम के दौरान दतिया कलेक्टर संजय कुमार, पुलिस अधीक्षक अमन सिंह राठौड़, जिला कार्यक्रम अधिकारी अरविंद उपाध्याय, बीजेपी जिला अध्यक्ष सुरेंद्र बुधेलिया, युवा नेता भूरे चौधरी उपस्थित रहे।
सम्मान कार्यक्रम जो गृह विभाग और महिला बाल विकास का था, कि मध्य प्रदेश में अब पैनिक बटन केंद्र और राज्य सरकार के सहयोग से हमारी बेटियों के वाहनों में, गाड़ियों में रहेगा। जब भी वो पैनिक बटन को अपनी गाड़ी में दबाएंगी, तत्काल 10 से 15 मिनट के अंदर पुलिस सहायता उसको पहुंचेगी। 100 नंबर डायल से उसको 100 नंबर से उसको साथ में अटैच करेंगे। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस के अवसर पर राज्य सरकार के द्वारा जेलों में आजीवन कारावास सजा में निरुद्ध कैदी एक सौ तिरासी बंदियों को गणतंत्र दिवस पर रिहा किया जाएगा। इस एक सौ तिरासी में एक सौ सतहत्तर वन डबल सेवन पुरुष और छह महिला रिहा किए जाने का निर्णय लिया है।
BCN NEWS के लिए दतिया से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट। ग्राम बीजलगांव के युवाओं द्वारा अयोध्या में निर्माण होने जा रहे राम मंदिर के लिए निधि समर्पण भव्य रैली निकाली गई, जिसमें सैकड़ों युवाओं ने जय जय श्री राम के नारे से ग्राम को गुंजायमान किया। रविवार को बिजलगांव के युवाओं तत्वाधान में श्री राम मंदिर समर्पण निधि अभियान के तहत आयोजित रैली निकाली, जिसमें सैकड़ों युवा एवं समीप ग्राम के समस्त ग्रामीण जन व साधु संत भी उपस्थित हुए। शोभा यात्रा का भव्य आयोजन श्री राम मंदिर चिचली से आरंभ हुआ। मंदिर जो कि हनुमान मंदिर प्रांगण बिजलगांव में संपन्न हुआ। रैली का आयोजन श्री राम मंदिर निधि समर्पण अभियान के नेतृत्व में पूरे भारतवर्ष के छोटे से छोटे मोहल्ला ग्राम से लेकर बड़े से बड़े शहरों और महानगरों में चलाया जा रहा है। अपने ग्राम नगरों में शोभा यात्रा निकाली जा रही है, जिसमें ग्राम के युवाओं व समीप ग्राम के समस्त नागरिक व श्री राम भक्तों में काफी उत्साह दिखाई दिया और उत्साहपूर्वक ग्राम बिजलगांव, करोद, चिचली, पिपलनेरिया में वाहन रैली निकालकर सैकड़ों की संख्या में युवा जुटकर बिजलगांव नगर में भगवा ध्वज लेकर जय श्री राम के नारों के साथ साथ हिंदू जागरण करने का आह्वान करते हुए शोभा यात्रा निकाली। शोभा यात्रा की नेतृत्व करते हुए दीपक अग्रवाल, भवानी पवार व युवाओं ने बताया कि जहां श्री राम भगवान का जन्म हुआ है, वहां भगवान के सैकड़ों वर्षों से तंबू में रखा था और आज वो समय आ गया है जब भगवान श्री राम का अयोध्या में भव्य मंदिर निर्माण होने जा रहा है। उसी के तारतम्य में श्री राम मंदिर निधि समर्पण अभियान के आह्वान पर आज बिजलगांव नगर में राम मंदिर निर्माण की खुशी में शोभा यात्रा निकालकर अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि पर भव्य श्री राम मंदिर के निर्माण को लेकर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र न्यास समर्पण निधि अभियान के तहत रविवार को बिजलगांव एवं समीप के लोगों द्वारा भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। वहीं राम भक्तों की बाइक रैली व पदयात्रा समीप के कई ग्राम में पहुंची। श्री राम की शोभा यात्रा में सभी वर्ग के युवा पुरुष शामिल हुए। हिंदू धर्म के लोगों ने भी शोभा यात्रा में उत्साह से भाग लिया एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं ने शोभा यात्रा में बढ़ चढ़कर भाग लिया। डीजे के साथ जोश उत्साह से चल समारोह निकला। यह यात्रा ग्राम के स्तर से बहुत भव्य थी, लेकिन यह रैली में युवा रहे राम भक्तों की काफी उदासीनता, नाराजगी भी देखी गई,
कहना ये चाहूँगा कि अब ये रैली निकल रही है आपकी चैनल के माध्यम से, ये रैली निकल रही है, ये रास्ता देखिए यहाँ से वहाँ तक, ना तो पंचायत के द्वारा कुछ होता है, ना कोई प्रतिनिधि ऐसा सोचता है कि यार ये राम की रैली निकल रही है, इस बीच में अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पे इतनी बड़ी रैली निकाली गई है, किसी को दिक्कत आई तो कौन जिम्मेदार होगा? ये पंचायत का कोई भी प्रतिनिधि का जुम्मा है ये। यहाँ अगर नाली बनी हुई होती तो ये रोड पे जो पानी आता है ये पानी नहीं आता, और ये जो राम के भक्त है ये अपने आप बिल-, बिल्कुल प्रेम से निकल जाते। बिल्कुल ये नाले में से आप देखिए ना, आपके चैनल के माध्यम से बताइए, इधर पीवर का नाला है और ये बिल्कुल गंदगी में से जा रहे हैं पूरे राम भक्त, कहाँ जाएंगे बताइए आप? ना तो कोई प्रतिनिधि सुनता है।
जिसमें राम भक्तों को खातेगांव जिला परिषद पंचायत की ग्राम पंचायत बिजलगांव के तहत ग्राम चिचली पूरे गली मोहल्ले से गंदगी भरी पानी से निकलना पड़ा, जिसे देखते हुए राम भक्तों ने ग्राम पंचायत बिजलगांव के जिम्मेदारों दोषी ठहराया और नाराजगी जताई, जिससे साफ होता है कि देश के प्रधानमंत्री कितना ही कुछ कर, कितनी सफाई के नाम पर राशि आ जाए, लेकिन पंचायत के जिम्मेदारों के द्वारा रोड के साइड में नाले निर्माण नहीं कराया गया।
अब देखने वाली बात यह होगी कि अगले सार्वजनिक या अन्य कोई यात्रा में पंचायत के ग्रामों में यह स्थिति बनी रहेगी या ग्राम पंचायत के जिम्मेदार कुंभकर्ण नींद में सोते रहेंगे। यात्रा सफल को सफल बनाने में ग्राम के युवाओं एवं आयोजनकर्ता भवानी पवार, दीपक अग्रवाल, रविंद्र, संजय, रोहित, अरुण मीना, मोहन मीना, विष्णु, संतोष पटेल करोन व समस्त युवा मित्र मंडल द्वारा शोभा यात्रा का आयोजन सफल रहा। BCN news के लिए देवास से अरुण उइके की रिपोर्ट। ग्राम पंचायत इकलेरा के बमन गांव के गरीब मजदूर वर्ग के लोगों को नहीं मिल रहा है शासन की विभिन्न योजनाओं का लाभ। तुम्हारी राह में मिट्टी के घर नहीं आते, इसलिए तो तुम्हें हम नजर नहीं आते। वैसे तो किसी शायर की ये पंक्तियां अपने आशियाने की आस में आधी जिंदगी होम कर चुके गरीबों के दर्द को बयां करने के लिए काफी है। आलम यह है कि शासन द्वारा चलाई जा रही गरीबों की उत्थान के लिए तमाम योजनाओं का लाभ उन्हें नहीं मिल रहा। तो वही सैकड़ों ग्रामीण तो वही सैकड़ों ग्रामीण ऐसे भी हैं जिन्हें ये लाल पीले कार्ड भी नसीब नहीं हुए। आवास मिलने की आस में ही इन मजलूमों की आधी उम्र गुजर गई। शासन प्रशासन की बेरुखी इनकी हर उम्मीद को कुचल रही है। शासन के दावों के बाद भी उन्हें अभी तक आवास नहीं मिल सका। हम आज बात कर रहे हैं देवास जिले खातेगांव के ग्राम पंचायत इकलेरा के बमन गांव की, जहां शासन की किसी भी कल्याणकारी योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। गांव के कई गरीब परिवार बीपीएल कार्ड और आवास योजना के लाभ से वंचित है। सरपंच अमर सिंह पटेल व ग्राम पंचायत के सचिव द्वारा मनमानी और लापरवाही के कारण शासन विभिन्न योजनाओं का लाभ नहीं दे पा रहा। गांव के गरीब मजदूरों का कहना है कि कई सैकड़ों बार सरपंच सचिव से बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन मनमानी कर हम गरीबों पर ध्यान नहीं दिया जाता और न ही हम गांव वालों की सुनवाई नहीं हो रही है। ग्राम पंचायत इलाके के अंतर्गत ग्राम बमन गांव के गरीब मजदूर व्यक्ति आज तक शासन की योजनाओं को तरस रहे हैं, सिर्फ ग्राम पंचायत के जिम्मेदारों के कारण।
हमारा घर भी डूब रहा पानी में, कोई घर नाली को पानी घर में भरा, मच्छर खा को पूरा बारी सब बीमार पड़े। हाँ। और झुग्गी झोपड़ी आ गई, आज बीस साल होगा हमको झुग्गी झोपड़ी, कोई झुग्गी झोपड़ी नहीं दे ना कोई कोई सुनाई नहीं करे, सरपंच नहीं चौकीदार हमारी कॉपी नहीं बने। गरीब लोग हम गरीब रेखा की कॉपी नहीं बन गए बना।
ग्राम पंचायत इलाके तहत बमन गांव के सैकड़ों के लगभग निवासी कई गरीब परिवार कच्चे मकानों में मुश्किल के साथ जीवन यापन कर रहे हैं। ये गरीब परिवार कई सालों से ग्राम पंचायत से प्रधानमंत्री आवास व सीएम आवास की मांग करते आ रहे हैं, पर पंचायत इस पर ध्यान नहीं दे रही। बरसात के मौसम में गरीब को मिट्टी के कच्चे मकानों में ही रहना पड़ता है। अतिवृष्टि से कई कच्चे मकान ढह चुके हैं। ग्रामीण ने यह भी बताया कि बमन गाँव में पीने के पानी की बहुत ज्यादा समस्या है।
बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है, जिसके चलते पीएचओ विभाग द्वारा बमन गांव में एक बोरवेल भी आज से 10 वर्ष पूर्व लगाया गया, जिससे कि पूरे गांव का पानी सप्लाई हो सके, लेकिन बोरवेल सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए रह गया। ग्रामीणों का कहना है कि बोरवेल की मीटर का प्रति माह बिजली बिल भी आता है, लेकिन पता नहीं क्या होता है।
ये बमनगांव ग्राम पंचायत इकलेरा में आता है।
हम्म।
यहाँ पे अभी तक कोई शासन की जो योजनाएं हैं उसको उससे पंचायत हमको अवगत नहीं कराती।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात ये है कि यहाँ पे अभी तक कोई पीएम आवास या सीएम आवास इस गांव में नहीं मिला।
हम्म।
करीबन 11 वर्ष हो चुके हैं, यहाँ पर अभी तक कोई भी एक भी कुटी किसी गरीब को नहीं दी गई है।
ग्रामीणों ने बताया कि उनके पास पिछले कई सालों से बीपीएल कार्ड भी नहीं है। वे लगातार पीएम आवास की मांग कर रहे हैं। ग्राम पंचायत की अनसुनी के कारण अभी तक मूलभूत सुविधा को पाने के लिए बेसब्री इंतजार कर रहे हैं। सभी के कच्चे मकान हैं। बारिश में कच्चे मकानों में आए दिन जहरीले जीव जंतु व सांप निकलते रहते हैं, जिससे घरों में रहने वाले पुरुष, बच्चे, महिलाओं को हमेशा जान का डर बना रहता है। अब ग्रामीणों का कहना है कि हम इस समस्या को उच्च अधिकारी तक भी पहुंचाएंगे। इस विषय को लेकर संवाददाता हर्षित तिवारी ने सरपंच अमर सिंह पटेल से इस पूरे मामले में बातचीत की गई, तो उन्होंने सारे सवालों का खंडन कर एक से डेढ़ माह में समस्या का निवारण करने की बात कही। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या इन ग्रामीणों को मूलभूत सुविधाएं और शासन की जन कल्याण योजनाओं का लाभ मिलेगा या किसी तरह ग्रामीणों को जिंदगी निकालनी होगी।
नहीं साहब, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। मैं तो हमारा तो प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले हितग्राही को।
जी।
ये शासन की योजना है, लाभ मिलना चाहिए। हम तो हमारा तो यही प्रयास है। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है साहब, हमारा तरफ से तो पूरा पूरा प्रयास है कि हितग्राही को जो भी योजना शासन के तरफ से मिलना चाहिए, बिल्कुल मिले, पूरा पूरा प्रयास है।
जी। हम्म। हम्म।
BCN NEWS के लिए देवास से अरुण उइके की रिपोर्ट। श्री राम मंदिर निर्माण महाअभियान को लेकर अनूपपुर जिले के राजनगर में राम सेवकों द्वारा 23 जनवरी को श्री राम भव्य शोभा यात्रा निकाली गई, जो दोपहर एक बजे शांतिनगर स्थित शिव मंदिर प्रांगण से प्रारंभ होकर Fauji Nagar, Subhash Nagar, new Rajnagar, A type church, CROB type Durga Mandir road, bus stand होते हुए भगत सिंह चौक पहुंची। भगत सिंह चौक में भगवान श्री राम की पूजा अर्चना एवं आरती की गई। लोगों ने उत्साहपूर्वक बढ़ चढ़कर अपने श्रद्धा अनुसार ट्रस्ट को राम मंदिर निर्माण हेतु खुले मन से दान किया। उक्त कार्यक्रम के दौरान बड़ी संख्या में विश्व हिंदू परिषद के पदाधिकारी, कार्यकर्ता एवं राम भक्त उपस्थित रहे। BCN NEWS के लिए अनूपपुर जिले से भूपेंद्र पटेल की रिपोर्ट। BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।